नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस विशेष कार्यक्रम में और मैं हूं मौलिका शर्मा। जब हम बात करते हैं प्रकाश की, तो वो प्रकाश हम सिर्फ गुरु के सानिध्य में ही प्राप्त कर पाते हैं, क्योंकि गुरु ही है जो हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाता है। हमारे जीवन जो जीने की शैली है उसके विषय में हमें बताता है, हमें बताता है कि क्या हमारे जीवन में उचित है और क्या अनुचित। वही ज्ञान यदि आप भी अर्जित करना चाहते हैं तो जुड़े हमारे इस कार्यक्रम में, क्योंकि आज फिर से हमारे इस ज्ञान को और बढ़ाने के लिए हमारे इस कार्यक्रम में उपस्थित हुए हैं पूज्य डॉक्टर अशोक हरिवंश जी, जिन्हें हम लगातार बोल रहे हैं कि भैया जी के नाम से भी संबोधित किया जाता है। तो चलिए आज फिर से एक नए विषय के साथ शुभारंभ करेंगे कार्यक्रम का, बात करेंगे भैया जी के साथ। भैया जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार।
नमस्कार, सीताराम सीताराम, नमस्कार नमस्कार।
जी भैया जी, आज का जो मेरा विषय है मैं आपको कुछ बोल के दिखाऊंगी, उससे आप जान जाएंगे कि घर का भेदी लंका ढाए।
<laughs>
विभीषण जो है, जो आज हमारे इस विषय की चर्चा में शामिल होंगे, काफ़ी सारे लोग इनको नेगेटिव उसमें रखते हैं कि जो रावण की जो मृत्यु हुई वो सिर्फ और सिर्फ इन्हीं के कारण हुई, ये ना होते तो शायद चीज़ें ठीक रहती। आप थोड़ा सा हम चाहेंगे इस बात पर, इस विषय पर हमें चर्चा ज़रूर करें हमारे साथ।
ये जो प्रसंग है
हम्म।
हिंदू जनमानस के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसंग है, संवेदनशील प्रसंग है। और मैं दुर्भाग्य कहूँ कि सौभाग्य कहूँ कि मुझे इस प्रसंग पर बोलना है।
हम्म।
और एक बड़ी बात है कि श्री राम कथाएं समाज में बहुत हो रही हैं और होनी भी चाहिए, जगह जगह टेलीविज़न में सबके यूट्यूब चैनल हैं उसमें।
जी।
परंतु जिस विषय को आपने छेड़ा है, इस विषय पर कथा में विशेष चर्चा होते हुए मैं नहीं देखा हूं।
हम्म। हम्म।
और ऐसे ही विषयों पर कथाएं होनी चाहिए, करनी चाहिए, ताकि लोगों को थोड़ी सी जो भ्रांतियां हैं वो थोड़ी दूर हो, लोगों का दृष्टिकोण थोड़ा सा बदले कि सच्चाई क्या है।
दूर हो, बदले, बिल्कुल। हम्म।
पहले ये जानना पड़ेगा हमें कि विभीषण था कौन।
हम्म।
विभीषण कोई था तब तो हम विभीषण के बारे में बात करेंगे, नहीं तो कैसे हम जानेंगे कि विभीषण कौन था। तो सबसे पहले देखें कि जय और विजय को जब सनकादिक ऋषि ने श्राप दिया कि जब वो विष्णु जी से मिलने जा रहे थे और उन्हें जाने नहीं दिया गया, द्वारपाल के रूप में रोका गया, तब फिर जय विजय को श्राप दिया सनकादिक ऋषि ने कि तुम लोग तीन बार हमको अंदर जाने से रोके हो तो तुम लोग तीन जन्मों में जाकर राक्षस बनोगे।
हम्म।
तो जय विजय पहले जन्म में क्या बने? हिरण्यकश्यपु बने और हिरण्याक्ष बने। जन्म फल का सिद्धांत है, है ना, कि पुनर्जन्म का सिद्धांत है, बने।
जी। हम्म।
दूसरे जन्म में ये क्या बने? रावण बने और कुंभकर्ण बने। तीसरे जन्म में क्या बने? ये शिशुपाल बने और दंतवक्र बने, जिसे कृष्ण जी ने मारा, तब जाकर के इन्हें मुक्ति हुई।
मारा। हम्म।
तो विभीषण कहाँ है यहाँ पर? जय विजय के प्रसंग में नहीं है। रामचरितमानस में श्री राम के अवतरण को लेकर के जितनी भी कथाएं आई हैं, कथानक आया है, उसमें पांच विषयों का उल्लेख किया गया है कि क्यों आई। उसमें नारद जी का प्रसंग है, जय विजय का प्रसंग है, ठीक है, जालंधर का प्रसंग है, प्रताप भानु का प्रसंग है और एक और कोई एक प्रसंग है। पांच प्रसंग है। पांच प्रसंग में विभीषण का उल्लेख प्रताप भानु के प्रसंग में आया है कि प्रताप भानु राजा जो है आगे चल करके रावण बना, उसका भाई जो अरिमर्दन था वह कुंभकर्ण बना, और उनका मंत्री विभीषण जो था, उनका मंत्री जो था धर्मरुचि, धर्मरुचि वह विभीषण बना।
हम्म।
तो धर्मरुचि जो था वह अरिमर्दन और प्रताप भानु का भाई नहीं था, मंत्री था जो विभीषण बना।
हम्म।
यहां भी जब विभीषण का अवतरण हुआ है तो वो विमाता के गर्भ से हुआ है, विमाता लिखा हुआ है शब्द, ठीक है। अब जाकर के देखिए तीनों भाई वहां रहने लगे, कहां? लंका में रहने लगे। तो धर्म रुचि जो है वो धर्म के प्रति जागरूक रहता था, क्या सच है क्या गलत है बताने वाला था। तो यदि किसी भी, देखिए समाज कोई भी रहे, समाज सतयुग था तो भी अच्छाई बुराई थी। लोग कहते हैं सतयुग में बुराई नहीं थी, तो सतयुग में बुराई यदि नहीं थी तो हिरण्यकश्यप कहाँ से आया, हिरण्याक्ष कहाँ से आया?
बिल्कुल।
त्रेता में बुराई बिल्कुल कम थी तो, तो रावण जैसा आतंकवादी कहाँ से आ गया?
हम्म।
द्वापर में तो सिर्फ कृष्ण ही कृष्णमय था, अरे भाई तो कंस कहाँ से आया, शिशुपाल कहाँ से आया, दंतवक्र कहाँ से आया?
कहाँ से आया? बिल्कुल।
तो हमेशा जिस तरीके से प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में अच्छाई और बुराई होती है, समाज में सदैव अच्छाई और बुराई होती है।
होती है।
जिस भी गांव में, जिस भी व्यक्ति में, जिस भी घर में, जिस भी शहर में, जिस भी देश में अच्छाइयां हैं वो सतयुग है, जो बुराइयां हैं वो कलयुग है।
हम्म। कलयुग है।
सीधी सी बात है, अच्छाई है तो राम है, बुराई है तो रावण है।
हम्म। तो रावण है। बिल्कुल।
क्लियर है?
हम्म।
अब क्या हुआ, विभीषण तो धर्म रुचि है, अच्छाई है, तो अच्छाई को क्या बुरे स्थान पर रहने पर बुराई का साथ देना चाहिए? प्रश्न यह है। विभीषण यही प्रश्न करता है कि मैं लंका में रह रहा हूं, बुराइयों के बीच में रह रहा हूं, परंतु मैं बुरा नहीं हूं, तो क्या मैं भी बुरा बन जाऊं? यही तो विभीषण प्रश्न करता है। तो विभीषण अपनी जगह कहीं भी गलत नहीं है।
नहीं है।
अब दूसरे दृष्टिकोण से सोचना पड़ेगा कि श्री राम की जो यात्रा हुई, श्री राम की यात्रा किस चीज की यात्रा थी? श्री राम का रावण से युद्ध किस चीज का युद्ध था? श्री राम का युद्ध रावण से नहीं था।
हम्म।
राम और रावण का कोई ऐसा युद्ध नहीं है।
भाई श्री राम की भार्या को ले गया हर करके, उसके पीछे अनेक तथ्य हैं। रावण को भी पता है कि श्री राम भगवान है, नर और वानर से ही मरूंगा मालूम है, इसलिए वो सब खोज रहा है कि आइए और मुझे मारिए और मुझे मुक्ति दीजिए, है ना।
हम्म। मारिए, मुक्ति दीजिए, बिल्कुल
तो यहाँ पर अनेकानेक प्रसंग है, पर जिस प्रसंग में हम जा रहे हैं वहां आप ये समझ लीजिए कि राम का रावण से सीधा कोई युद्ध नहीं है। यदि देखें तो राम को यदि सिर्फ रावण को मारना होता तो अपनी भार्या का अपहरण करा के मारते क्या?
बिल्कुल।
एक सोच से, एक तिनके से वहीं से मार देते, अयोध्या से रावण मर जाता, कुछ नहीं रखा हुआ था। ठीक है, अब तो क्या का युद्ध है? तो यह किसी राष्ट्र का युद्ध भी नहीं है कि विभीषण जो है वो घर का भेदी लंका ढाहे। तो अब देखिए कि श्री राम और रावण का युद्ध नहीं है, दो राष्ट्रों का युद्ध भी नहीं है।
हम्म।
जब यदि दो राष्ट्रों का युद्ध होता, लंका और अयोध्या के मध्य का युद्ध होता, तब हम कह सकते थे कि घर का भेदी लंका को ढहा रहा है।
लंका ढा रहा है। हम्म।
दो व्यक्तियों के बीच का यदि रहता, राम और रावण के बीच की लड़ाई होती, तो हम कहते कि यह भ्रातृ का द्रोही है, भाई का द्रोही है, कि भाई के साथ गलत किया। परंतु राम और रावण का यह युद्ध किसी व्यक्ति का युद्ध नहीं है, किसी राष्ट्र का युद्ध नहीं है, दो संस्कृतियों के बीच का युद्ध है।
हम्म।
वो संस्कृति क्या है? एक रामत्व की संस्कृति है, अर्थात अच्छाई की संस्कृति है, और दूसरी रावणत्व की संस्कृति है, अर्थात बुराई की संस्कृति है।
बुराई की स्वीकृति है।
तो बुराई की, बुराई के मध्य की लड़ाई है। तब यहाँ पर विभीषण जो है बुराई के साथ हो, ये उचित नहीं था।
हम्म।
संस्कृति का है ना, जब सांस्कृतिक युद्ध होते हैं तो सांस्कृतिक विचारधारा है, यह किसी सीमाओं में नहीं बन सकता कि लंका की सीमा यहाँ तक है, पाकिस्तान की सीमा यहाँ तक है, भारत की सीमा यहाँ तक है, अमेरिका की सीमा यहाँ तक है। विचार की कोई सीमा नहीं होती।
नहीं होती। हम्म।
अच्छी और बुरी दो विचार हैं, यदि अच्छा और बुरा है तो विचार की सीमा नहीं है। तो यहाँ पर वैचारिक भेदभाव का मामला था।
लेकिन भाव था, लेकिन वो उनका भाई था।
हम्म, ये वह भाई था।
प्रश्न ये भी उठता है। जी।
तो जब क्या हुआ सुंदरकांड में जब आप जाते हैं तो सुंदरकांड में सबसे पहले जब आता है विभीषण तो यही कहता है कि भाई देखो मैं कुछ कहना चाहता हूं, यदि आप अनुमति दो तो। तो बोले क्या क्या अनुमति चाहिए? तो मैं ये चाहता हूं कि आपको सच्चाई कुछ बता दूं। तो बोले क्या बताना चाहते हो? तो उसमें लिखा हुआ है कि उन्होंने रावण की अनुमति लेकर के कहना प्रारंभ किया और कहा कि सुनहु नाथ सीता बिनु दीन्हे, हित न तुम्हार शंभु अजकीन है।
हम्म।
सीता जी को दे दीजिए, सीता जी को रखने का मतलब नहीं है।
नहीं है,
आपने आज तक के सैकड़ों लोगों को यहाँ घर में अपनी ला करके लंका में अपनी पत्नी बनाया, ये व्यवहार अच्छा नहीं है, ये व्यवहार समाज के लिए लाभदायक नहीं है, आप इनको दे दीजिए, ये उचित नहीं है।
नहीं है। हम्म।
परंतु वो मानने के लिए तैयार नहीं हुआ।
नहीं थी।
जब नहीं हुआ तब फिर क्या हुआ?
इनके बीच में वाद विवाद बढ़ता चला गया और बोला है कि बोला बचन पाई अनुशासन, रावण का अनुशासन पा करके अपना वक्तव्य रखा है, ऐसा नहीं है कि अपने मन से रखा है। और यह भी कहा कि मैं जान रहा हूं क्योंकि मैं धर्मरुचि के रूप में विभीषण बना हूं, धर्म समझता हूं कि तात राम नहीं नरभूपाला, भुवनेश्वर कालहु कर काला, कि कालों के महाकाल हैं राम, आप पहचानिए ऐसी गलती क्यों कर रहे हैं।
हम्म।
और अंत में यह कह दिया कि मुनि पुलत्स्य निज शिष्य सन, माने तुम्हारे जो पुलत्स्य जो तुम्हारे पिताजी थे, पुलत्स्य ऋषि के तुम वंशज हो, तो उनके उन्होंने अपने शिष्य के माध्यम से यह खबर मुझे भिजवाई है, जितनी चीज़ें मैंने आपको समझाया है यह मेरा विचार नहीं है, पुलत्स्य ऋषि का विचार है।
वंशज हम्म। हम्म। चार हम्म।
तो जितनी चीज़ें विभीषण ने समझाई, पुलत्स्य ऋषि की बात समझाई, रावण को बात समझ में नहीं आई, नहीं आई।
नहीं आई।
और उसके बाद फिर समझाते समझाते विभीषण को उसने चरण प्रहार किया। प्रश्न ये है, मामला कहाँ उलझता है कि मंदोदरी जी ने पहले समझाया, चरण प्रहार क्यों नहीं किया रावण?
हम्म।
उन्होंने भी तो वही समझाया, ठीक है।
समझा जी।
लंका कांड में आप देखिए प्रहस्त ने समझाया।
हम्म।
प्रहस्त कौन था? रावण का बेटा था। जो विभीषण ने कहा वही प्रहस्त ने भी कहा, परंतु उसे चरण प्रहार नहीं किया।
नहीं किया। हम्म।
उसके बाद इसका जो नाना था माल्यवान, उसने भी समझाया रावण को, परंतु चरण प्रहार इसलिए नहीं किया क्योंकि उसकी पत्नी का
हम्म। पिता था।
पिता था, तो चरण प्रहार नहीं किया, पत्नी नाराज हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो चरण प्रहार किस पे किया?
भाई पे।
विमाता का बेटा है विभीषण, तो चरण प्रहार कर दिया।
हम्म। हम्म।
और सुख सारण के ऊपर चरण प्रहार किया जो उसके दूत थे।
हम्म।
तो यहां पर क्या हुआ है कि अपने और पराये का भेद हो गया।
दूत थे। पता चल गया बिल्कुल।
तो पहला भेद कौन कर रहा है? रावण कर रहा है ना, विभीषण तो कर नहीं रहा है।
रावण कर रहा है। हम्म। हम्म।
तो भाई पत्नी जो है, पत्नी से और पति पत्नी से बच्चे पैदा होते हैं, तो पत्नी को नहीं मारा, बेटे को नहीं मारा, नाना को नहीं मारा, विभीषण को मार दिया, सुखसारण को मार दिया।
हम्म। नाना को नहीं मारा,
तो ये पहला अन्याय तो यही किया।
यही किया।
उसके बाद जितनी बार, छह बार चरण प्रहार किया है रावण, सिक्स टाइम, सिक्स टाइम किया है, छह बार पकड़ा है पैर को विभीषण, और हर बार समझाया है कि गलत कर रहे हो आप, गलत कर रहे हो।
हम्म।
तो अच्छाई और बुराई के चीजों को बता रहा है विभीषण, परंतु वह मानने को तैयार नहीं था।
हम्म। तैयार नहीं था,
और वही हुआ, फिर आदमी जाएगा तो जाएगा कहाँ? तो यहां पर यह लिखा हुआ है कि विभीषण नहीं गया है, विभीषण छोड़ के नहीं गया है, रावण ने विभीषण को त्यागा है, रावण ने विभीषण को त्यागा है, विभीषण नहीं छोड़ा है।
त्याग दिया। हम्म।
और वही त्याग करके यहाँ पर लिखा हुआ है, यहीं कहीं पर है, सुंदरकांड में कहा है, लिखा हुआ है, सचिव संगलय पथनब गयौ सबई सुनाई कहत अस भयौ। और इस तरीके से त्याग दिया है। और इसको देख रहे हैं शंकर जी देख रहे थे कि भाई देखो पार्वती जी कितना रावण गलत कर रहा है। तो गलत पहला रावण प्रारंभ किया, पहली चीज ये।
कर रहे हैं।
दूसरी चीज जो बात आती है महत्वपूर्ण रूप से जो मैं कहना चाहता हूं, कि लोग कहते हैं कि विभीषण यदि नहीं बताते कि रावण के नाभि में अमृत है तो श्री राम उसे नहीं मार पाते।
नहीं मार पाते। हम्म।
इस बात को सारे श्रोता बहुत अच्छे से ध्यान से सुन लें, लंका कांड को जरूर पढ़ें जा करके, इसमें इसका सीधा सीधा आपको उत्तर मिल जाएगा, यद्यपि चिंतन करने से उत्तर मिलेगा।
जी।
हुआ ये कि भगवान राम जब रावण को मारने लगे तो एक चीज ये समझना पड़ेगा कि भगवान राम रावण को मारते तो कहां मारते। आज के समय में यदि कोई किसी को मारे, गोली मारता है तो कहां मारना चाहता है?
छाती पे।
छाती पे मारता है, दिल पे मारता है, हृदय पे, ताकि एक मारा और खेल खत्म।
हम्म। जी जी। खत्म। हम्म।
आप देख लीजिए रामचरितमानस के अंदर में श्री राम ने क्या एक भी बार रावण के हृदय में मारा क्या
हम्म। नहीं मारा।
बाण? नहीं मारा। तो कहां मारा?
हम्म।
वो मारते थे गले पे जुड़ जाता था, हाथ पे हाथ जुड़ जाता था।
हम्म। जोड़ जाता था।
हाथ क्या है? मोह है।
हम्म।
गला क्या है? दस मोह है। तो मोह हमेशा आकर के जुड़ जाता था।
हम्म। हम्म।
पर हृदय पे क्यों नहीं मार रहे थे, ये सोचने वाली बात है। हृदय पे किसने किसने मारा? देखिए, लक्ष्मण सबसे पहले युद्ध करने आए तो पुनि सत सर मारा उर माही।
हम्म।
लक्ष्मण ने सौ बाण मारे हैं। किस पे?
हृदय पे,
हृदय पे। किसके? रावण के।
रावण के।
और रावण मूर्छित हो गया।
हम्म।
इसके पीछे का प्रसंग थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। अब उसके बाद फिर विभीषण आया। विभीषण ने भी मारा है हृदय पे। विभीषण को भी कोई चीज पता नहीं है जो राम को पता है।
हम्म।
क्या? उर्माझ गदा प्रहार घोर कठोर लागत मही परियो। गदा से ऐसा मारा है रावण को विभीषण जैसा। विभीषण जो कायर था, विभीषण में उतना दम नहीं था रावण के सामने।
हम्म। लेकिन विभीषण को ये तो पता था कि अमृत उनकी नाभि में, तो नाभि पे क्यों नहीं मारा उन्होंने?
वही तो मैं कह रहा हूं कि क्यों नहीं मारा, उसी पे मैं आने वाला हूं।
हम्म। जी।
हृदय पे मारा, हृदय पे मारा तो बेहोश हुआ, नाभि पे मार देना था, मतलब उसको पता तो है कि नाभि पे है, पर हृदय पे मार रहा है।
हम्म। जी वही। बिल्कुल।
हृदय पे मारा तो बेहोश हुआ। पहली चीज ये कि बता रहे हैं शंकर जी कि विभीषण जैसा व्यक्ति भी रावण से लड़ रहा है, ये है राम और राम का प्रभाव।
राम।
रावण मूर्छित होता है। तीसरे नंबर में आते हैं हनुमान जी लड़ने।
हम्म।
हनुमान जी करते हैं, हनुमान जी भी मारते हैं किसको? हृदय पे प्रहार करते हैं रावण के कि रथ तुरंग सारथी निपाता, हृदय माझते ही मारे सी लाता।
हम्म।
मारते हैं लात तो रावण बिखर जाता है। कहां पे? हृदय पे।
हृदय पे।
तीनों ने मारा, चौथा सब घायल हो गए हैं ना, बेहोश हैं। आखिरी में जामवंत आ रहा है।
हम्म।
तो जामवंत जब आता है तो कहां मारता है? आप देखिए, हृदय पे। उर लात घात प्रचंड लागत बिकल रथ ते मही परा।
मूर्छित हो गया जामवंत के मारने से रावण। हृदय पे चारों ने मारा है हृदय पे।
हम्म।
अब त्रिजटा इस दृश्य को देख रही है और सीता जी को जाके बता रही है कि सुनो, रावण के हृदय में ये लोग मार रहे हैं, पर रावण अभी मरा नहीं है ठीक से, क्योंकि राम हृदय पे नहीं मार रहे हैं।
नहीं हम्म। हम्म।
बोली ऐसा क्यों? तब कहती है कि कह त्रिजटा सुनु राजकुमारी, उर सर लागत मरई सुरारी, कि यदि उसके हृदय पे भगवान राम मार देना यदि बाण तो मर जाएगा।
हम्म।
तो बोले मार क्यों नहीं रहे हैं?
हम्म।
तो प्रभु ताते उर हतई न तेही, कि एही के हृदय बसति वैदेही, कि रावण के हृदय में तुम रहती हो, वो इतना प्रेम तुमसे करने लगा है कि उसके हृदय में तुम रह रही हो, और यदि राम वहां मार दिए बाण तो रावण तो मर जाएगा, परंतु तुम सृष्टि की नायिका हो, तुम प्रकृति हो, तुम धरती की बेटी हो, और ऐसी स्थिति में पूरा ब्रह्मांड जो है ना खत्म हो जाएगा।
हम्म। इसलिए नहीं मरा। हाँ। यहाँ पर सोच भी मायने रखती है, विचार मायने रखते हैं।
सोच मायने, इसलिए यहां एक रहस्य है, ये कथाओं में आना चाहिए, है ना।
हम्म। बिल्कुल आना चाहिए।
और मेरी कथा है रावण के राम, उसमें ये आता है ये प्रसंग कि राम नहीं मार रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो देखिए लक्ष्मण को भी नहीं पता है कि रावण इतना प्रेम कर रहा है, सीता जी को हृदय में रखा है।
हम्म। हम्म। मर्यादा है ये भी।
हाँ, और जामवंत को भी नहीं पता है, हनुमान को नहीं पता है, विभीषण को नहीं पता है, हृदय में मार दिए।
हम्म।
तो हर बार राम रोए हैं कि मेरी सीता को चोट लग रहा है और नहीं मारे वो।
चोट लग रहा है।
अब क्या हुआ, हृदय में आखिरी तक नहीं मारे, इसीलिए अब क्या हुआ, मारना चालू किए फिर से राम।
हम्म।
तो मारना चालू किए तो लिखा कि मरई न रिपु श्रम भयउ विशेषा, श्री राम को बहुत विशेष श्रम हुआ है और रावण मर नहीं रहा है, तो राम विभीषण तन तब देखा। अब जो है ना उत्तर बता रहा हूं इसका, जो आप प्रश्न करी हैं कि विभीषण की तरफ घूर करके राम देखे हैं और बोले, घूर के देखे मतलब उनकी आंखें बोल रही हैं कि विभीषण और भी कोई चीज तुम मुझसे छिपाया है क्या, बता।
हम्म। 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 हम्म।
मुझे ऐसा लगता है कि तेरा अभी तक के मोह तेरे भाई के प्रति गया नहीं है, और तू यदि सोच रहा है कि मुझे कुछ पता नहीं है तो मैं सर्वज्ञ हूं, मैं सर्वशक्तिमान हूं, मैं सब जानता हूं।
गया नहीं है। हम्म। सब मुझे सब पता है।
अब मैं ज्यादा श्रम नहीं करूंगा, अब मैं रावण मारूंगा।
हम्म।
इसलिए कोई चीज छिपाया है तो बता दे, अन्यथा पहले तू मरेगा बाद में रावण मरेगा।
रावण मरेगा। हम्म।
तो शरणागति तुझे मैंने सुंदरकांड में इसलिए दी कि तू पूरी तरीके से ईश्वर की शरण में आए, पर अभी तक कि तू छिपाया है, ये गलत बात है विभीषण। मतलब क्या राम को पता नहीं था कि उसके नाभि में है? पता था।
हाँ, अमृत।
अब उसका प्रमाण क्या है?
हम्म।
इस घटना को शंकर जी देख रहे थे। तो शंकर जी ने पार्वती जी से कहा कि उमा काल मर जाकी इच्छा, सो प्रभु जनकर प्रीति परीक्षा। ये वर्ड आ गया है, आप लोग ध्यान से सुनिए कि यहां पर शंकर जी कह रहे हैं कि हे उमा, कि जिसकी इच्छा से सारा सृष्टि चलता हो वह यहां जान करके विभीषण के प्रेम की परीक्षा ले रहे हैं, एग्जामिनेशन ले रहे हैं कि विभीषण अब भी तू बता दे कि तेरे भाई से तेरी कितनी मोहब्बत है, राइट, कि यदि है तो बता, और यदि तू चीज कोई चीज नहीं छिपाया है बोल रहा है तो अब तेरी बारी आने वाली है।
क्या ले रहा है। हम्म। <laughs> हाँ, बिल्कुल। बता। हाँ, हम्म, वाली है, हम्म,
तो अब इसके पास एक ही मौका था कि या तो मैं उस परीक्षा में पास हो जाऊं या फेल हो जाऊं।
हम्म, या फेल, हम्म,
तो अब क्या होता, यदि नहीं बताता तो बाण जो है ना विभीषण को मारते और वो मरता, और यहां पर बता दिया तो अब रावण को मरना ही था।
मार देते, हम्म, मरना पड़ता, हम्म,
तब वहां पर विभीषण सोचने के लिए मजबूर हुआ है। पार्वती जी ने कहा कि प्रभु ऐसा क्यों हुआ, परीक्षा क्यों लिए? इसलिए कि सुनु सर्वज्ञ चराचर नायक, भगवान राम चराचर के नायक हैं और सर्वज्ञ हैं, सब जान रहे हैं, शंकर जी ने कहा है।
हम्म,
तो क्या वे लोग कहते हैं कि विभीषण नहीं बताता तो रावण नहीं मरता, कितनी बेवकूफ़ी वाली बात है।
हम्म,
तो ये सब चीज़ों को अध्ययन करना पड़ेगा, तब जाकर विभीषण की आत्मा जो है जागती है। उसके अंदर का थोड़ा सा प्रेम जो भाई के प्रति बचा रहता है, उस भाई को खत्म, उस प्रेम को खत्म करता है।
वो खत्म होता है,
तब कहता है कि ना भी कुंड पीयूष बसमा के, नाथ जियत रावण बल ताके, कि हे प्रभु उसकी नाभि कुंड में अमृत है, उसको जब आप मारेंगे तभी मरेगा।
अमृत है, वहां मारिए,
तब राम जी उसकी तरफ देख करके हंसे हैं।
हम्म,
मुस्कान दो प्रकार की होती है, एक होती है कुटिलता ली हुई और एक ली हुई होती है बड़ी मोहब्बत की, प्रेम की मुस्कान होती है।
हम्म, कुटिलता लिए हुए,
तो वहां पर सुनत विभीषण बचन कृपाला और हरसि गहे कर बान कराला।
हम्म,
वहां पर हर्षित होकर के हंसे हैं राम कि चलो तेरी जान बच गई, तूने सही सही बख्श दी, बोल दिया है, कह दिया है, अब चलो मैं रावण को मारता हूं।
हम्म, बच गई, <laughs> हम्म, मारता हूँ,
तब जाकर के उन्होंने इकतीस बाण रावण पे मारा है कि खेच सरासन श्रवण लागी छाड़े सर इकतीस, तो बीस हाथों पे मारा है, दस दूनी बीस, और दस सिर पे मारा है तीस, और एक नाभि पे मारा है इकतीस।
हम्म, हम्म, हम्म,
और यही इकतीस बाण मारने के बाद वह जो बाण है उस पूरे बीस हाथ को और उसके दस सिर को अपने साथ ले जाकर के मंदोदरी के चरण में रखता है वह बाण, और रखने के बाद वह बाण वापस आकर के श्री राम के तरकस में प्रवेश करता है।
इकतीस, हम्म, हम्म,
वो है राघव सरकार।
हम्म,
तो यहाँ पर मेरा जो भी सज्जन हैं, जो भी हमारे धार्मिक भाई हैं, जो भी संत समाज हैं, उन सभी से मेरा अनुरोध है कि इस प्रसंग को ध्यान से पढ़िए। तो यहाँ पर आप जब देखेंगे कि विभीषण किसी भी प्रकार से राष्ट्रद्रोही नहीं है, वह इस भेद को नहीं बताता तो राम रावण को नहीं मार पाते, ऐसा कहना या ऐसा सोचना ऐसा व्यर्थ की बातें हैं, है ना।
हम्म, व्यर्थ की बातें,
क्योंकि यहाँ तो एग्जाम में अब पास और फेल होने की बात थी विभीषण की, उसके अंदर में मोह था, और वस्तुतः लंका कांड मोह का कांड है।
हम्म,
तीन चीजें वहां पर पात्र आते हैं, एक आता है कुंभकर्ण, एक आता है मेघनाथ, एक आता है रावण।
हम्म, मेघनाथ, हाँ,
दूसरे दिन के युद्ध में मेघनाथ लड़ने आता है, जिसमें लक्ष्मण को शक्ति बाण लगती है और संजीवनी लेने के लिए हनुमान जी को जाना पड़ता है।
मूर्छित हो जाती जी जी।
अब आप सोचिए कि जब लक्ष्मण जी मूर्छा से जाग गए तो तीसरे दिन के युद्ध में किसको आना चाहिए लड़ने के लिए? मेघनाथ को ही आना चाहिए था, राइट?
बिल्कुल। हम्म।
पर रावण देखिए मेघनाथ को नहीं भेजता है, किसको भेजता है? अपने भाई कुंभकर्ण को भेजता है।
कुंभकर्ण को।
क्यों भेजता है? क्यों भेज रहा है? इसलिए भेज रहा है कि पहले तो उसने भेद किया विभीषण और मंदोदरी में, विभीषण और माल्यवान में, विभीषण और प्रहस्त में, विभीषण को मार दिया, अपने परिवार को बचा के रखा।
हम्म। हम्म।
अब जब आता है कि मैं मेरे सगे भाई को सेलेक्ट करूं या मेरे बेटे को सेलेक्ट करूं, दोनों में पहले किसको मरवाना है किसको बचाना है, यदि तय करूं, तय करना रहा कि एक तरफ मेरा सगा भाई है एक और मेरा बेटा है, दो में एक मरने वाला है, तो पहले मैं चा-, किसको चाहूंगा कि मरे?
हम्म। बेटा। हम्म।
सगा भाई मरे, बेटा नहीं मरना चाहिए क्योंकि हमारा खून है।
भाई मरे।
यही मानस बताता है, इसको समझने वाली बात है।
हम्म।
तो राम जी, राम जी को मालूम है कि उसको, रावण को पता है कि वो भगवान है, वो मारेंगे ही मारेंगे। तो अब दूसरे दिन जब संजीवनी से जाग जाते हैं लक्ष्मण जी, तो प्रसंग आता है, उसके मन में आता है कि मैं किसको भेजूं, मेघनाथ को पहले क्यों मरने दूं यार, मेरा बेटा है, पहले भाई को ही जाने दो, क्योंकि दोनों मोह में अब प्रतिस्पर्धा है उसके मन, कुंभकर्ण मेघनाथ, कुंभकर्ण मेघनाथ।
हम्म। हम्म।
तो तीसरे दिन के युद्ध में कुंभकर्ण को भेज देता है कि तुम जाके लड़ो। कुंभकर्ण कहता भी है कि अरे वो जगदम्बा है, तुम कहाँ उसको हर करके लाए हो, उसके भाई को पता है, ठीक है।
हम्म।
और वही होता है, कुंभकर्ण आखिरी में लड़ाई में जाता है और मरता है। तो कुंभकर्ण क्या है? अहंकार है।
हम्म।
रामचरितमानस में कुंभकर्ण जो है अहंकार, अभिमान का प्रतीक है। इसलिए आप देखिएगा लंका कांड में जब राम जी ने मारा है कुंभकर्ण को, तो उसके मुंह पे पूरे बाण डाला है, उसके पूरे मुंह में बाण डाल दिया है।
हम्म। हम्म।
तो अहंकार को क्या होता है, अपनी बातें, अपनी कीर्ति को सुनने की आदत होती है, मेरी बड़ाई होती रहे, मेरी प्रशंसा होती रहे, आनंद में रहे।
आदत होती है, बिल्कुल।
तो इसलिए अभिमान को तोड़ने के लिए या अभिमान को समाप्त करने के लिए सबसे पहले उसके मुंह को बंद कराना जरूरी है।
बहुत ज़रूरी। हम्म।
इसलिए उसके मुंह पे पूरा बाण डालते हैं और तब फिर कुंभकर्ण को मारते हैं, तरीका है।
हम्म।
तो अभिमान मर गया। अभिमान को जल्दी मारा जा सकता है, समस्या नहीं है।
हम्म।
अभिमान पहले इसलिए अब मर रहा है। अब बचा काम। मेघनाथ किसका प्रतीक है? काम का। अब दो में से एक को मरना है, रावण को मरना है और मेघनाथ को मरना है, बेटे को और बाप को।
हम्म। हम्म।
बोला नहीं मैं तो राजा हूं, मैं क्यों जान, तो जब जान बचाने की बात आती है तो फिर वहां तो आदमी फिर कहीं भी देख लीजिए ना, कहीं भी यदि भूकंप आ रहा है, ज्वालामुखी आ रहा है, कुछ भी फट रहा है, तो आदमी अपना अपना भगता है ना।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले तो भगता है, बाद में देखता है बेटा कहाँ गया, बीबी कहाँ गई, राइट। तो होता वही है कि फिर मेघनाथ को भेजता है। मेघनाथ काम का प्रतीक है, इसलिए उसे लक्ष्मण जी मारते हैं बहुत ही तरीके से।
जी जी।
तीसरा आता है रावण मरने के लिए, तो तीसरे में रावण बचता है।
हम्म।
तो रावण जो है मोह का प्रतीक है और मोह कभी भी जल्दी नहीं मरता है।
हम्म। नहीं मरता।
यही मैं कथा में कहता हूं कि यही लंका कांड बताता है, मोह को मारने में ज़्यादा परिश्रम करना पड़ता है। इसीलिए जब महाभारत का युद्ध हो रहा था और श्रीमद् भगवत गीता लिखी गई, तो पहले ही श्लोक में धृतराष्ट्र कहता है कि हे संजय, बताओ कि कुरुक्षेत्र के मैदान में मेरे पुत्रों और पांडव पुत्रों के मध्य में क्या चल रहा है।
चल रहा है। हम्म।
अपना और पराये का भेद हो गया। वो भतीजे हैं ना, सगे भतीजे हैं, परंतु अंतर हो गया।
हम्म। जी।
तो यहाँ भी मोह है, तो मोह को मारने में तकलीफ हुई और इसलिए विशेष श्रम हुआ।
हम्म। हम्म।
विशेष श्रम के बाद में राम को तो पता ही था, विभीषण परीक्षा में पास होते हैं और रावण मरता है।
हम्म।
तो विभीषण कहीं भी अपने भाई के प्रति, अपने राष्ट्र के प्रति द्रोही नहीं है। दो संस्कृतियों के बीच का युद्ध है जहां पर वो अच्छे के साथ में खड़ा था।
हम्म। खड़ा, धर्म का पालन किया उन्होंने।
जी
इसलिए व्यक्ति भी कहता है सब पता है सबको, हर व्यक्ति जानता है, बस वो मानने में थोड़ा सा उसको लगता है कि हम करेंगे तो कहीं ऐसा ना हो जाए।
जी
तो जैसा आपने हमें बताया कि परिवार के भाव जुड़े हुए थे कहीं ना कहीं, स्वयं रावण भी ये जानता था कि अगर मैं ऐसा करूंगा तो ये हो जाएगा, पता सबको होता है।
जी
क्या रावण को नहीं पता था उसको अंत आने वाला है? लेकिन ये रूपरेखा बनी थी, ये होना ही था।
जी।
क्यों? क्योंकि जो हम आगे जो करने वाले हैं, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे साथ घटित होने वाली हैं, तो हमें पहले ही संभल जाना चाहिए।
राइट।
ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। आपने बहुत खूबसूरत तरीके से भैया जी हमें समझाने का प्रयास किया है और उसमें आप सफल भी रहे हैं।
जी।
बहुत अच्छा लगा आपसे इन तमाम बातों को लेके।
अरे बस बस, बहुत बहुत धन्यवाद। जी।
लेकिन हम चाहेंगे चलते चलते आप संदेश स्वरूप हमारे तमाम दर्शकों के लिए ज़रूर कुछ कहें।
इतिहास क्या होता है? इतिहास क्या जिसे लिख दिया जाता है वही इतिहास है।
हम्म।
एक प्रश्न है, जो लिख दिया जाए क्या वही इतिहास है? जो नहीं लिखा गया क्या इतिहास नहीं है?
नहीं है, बिल्कुल।
मेरा ये कहना है कि मैडम शर्मा, आपकी दस वर्ष की उम्र का इतिहास आपके माता पिता ने लिखा है क्या?
हम्म।
नहीं लिखा है।
बिल्कुल।
आप जब पंद्रह साल की हुई तो आप कौन से कॉलेज में गई, कौन से स्कूल में पढ़ने गई और कितनी बार टीचर से आप मार खाई या क्या कितना करी, आपको लिखा हुआ है क्या? नहीं लिखा हुआ है।
जी बिल्कुल।
तो क्या होता है, ये व्यक्ति के स्मरण शक्ति में रहता है, माता पिता की स्मरण शक्ति में रहता है।
रहता है। हम्म।
तो इसी स्मरण शक्ति के कारण तो स्मृतियां आई, राइट।
आई, बिल्कुल। हम्म।
तो हर चीज जो लिखा गया है वही मान्य हो, ये जरूरी नहीं है, है ना।
जरूरी नहीं, बिल्कुल।
तो इतिहास का मापदंड सिर्फ लेखन नहीं है, इतिहास का मापदंड सिर्फ पुरातत्व नहीं है।
हम्म।
इस समाज के अंदर में जिस भी चीज का नाम है वो कभी न कभी इस दुनिया में था, ठीक है।
था, बिल्कुल।
सिंधु घाटी, मैं यदि उनसे प्रश्न करूं कि सिंधु घाटी सभ्यता जब प्रलय आया यहाँ पर और सिंधु घाटी सभ्यता की पहली खुदाई हुई तीन, तीन हजार बिफोर क्राइस्ट पे, तो वहां पर शिव शंकर की शिवलिंग की प्रतिमा मिली, पूरी फोटोग्राफ्स मिले।
हम्म। हम्म।
ये शिवलिंग शब्द किसने रखा पहले, कौन इतिहासकार रखा, मैं जानना चाहता हूं। वहां पर पीपल के वृक्ष मिले, वहां पर बरगद के वृक्ष मिले, राइट।
हम्म। हम्म।
वहां पर और तमाम ऐसी घर मिले, छोटे छोटे घर मिले, पूरी नालियां मिली।
चीजें मिली, बिल्कुल।
उनका नामकरण किसने किया था, कौन से इतिहासकार ने किया था, ये मैं जानना चाहता हूं।
जानना चाहते हैं।
ठीक है, तो जितने सूर्य मिला, सूर्य के चित्र मिले, चंद्रमा के चित्र मिले, तो सूर्य का नामकरण किसने किया?
हम्म।
इसलिए जो चीजें सिर्फ दिखाई दे रही हैं उससे आप किसी चीज को आप फिक्स या जस्टिफाई नहीं कर सकते। आपसे पहले भी यहाँ ज्ञानी रहे, हमसे पहले भी ज्ञानी रहे, हमारे बाद भी लोग आते रहेंगे और इस पर चर्चा हमेशा होती रहेगी।
हम्म।
यही राम का अस्तित्व है।
हम्म, और कुछ चीजें ऐसी हैं मुझे लगता है जिस पर बहस ना हो तो ही उचित।
तो मेरा ये कहना है, इसलिए श्री राम के दो जो वो हैं स्वरूप हैं, एक पराक्रम का स्वरूप है, एक समाज कल्याण का स्वरूप है। हमें श्री राम के समाज कल्याण के स्वरूप के साथ हमेशा जाना चाहिए।
चलना चाहिए, बिल्कुल।
हमें सामाजिक न्याय के बारे में सोचना चाहिए।
हम्म।
हमारे को जो अंत्योदय वर्ग है, अंतिम समय तक, अंतिम छोर तक का जो जुड़ा हुआ व्यक्ति है, उसके बारे में सोचना चाहिए।
सोचना चाहिए। हम्म।
यही श्री राम के प्रति में एक अच्छी श्रद्धा होगी, श्री राम के प्रति एक अच्छी हमारी सोच होगी। ऐसा मेरा
जी भैया जी, आज आपने इस कार्यक्रम के ज़रिए बहुत ही खूबसूरत बातें हमें और साथ ही साथ हमारे तमाम दर्शकों को बताई है। आज की आपकी तमाम बातों के लिए, जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।
बहुत बहुत धन्यवाद। सीताराम सीताराम।
नमस्कार।